इस वीडियो में मैं आपको बताओ कि आप Google Cloud Community Days को कैसे रजिस्टर कर सकते हो तो आप इस वीडियो को अन तक जरू देखिए था सो गूगल का जो Cloud Community Days है वो होने वाला है January 22 से 23 तरग ऑनलाइन होने वाला है यहाँ पर आपको registration करना है registration पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको login with your Google account बताना है आपका email id confirm करना है यहाँ पर मैं already form मैंने कर दिया है submit कर दिया है इसलिए मुझे मेरा email id मुझे बताने ही रहा है मुझे बोल रहा है कि you are already submitted this form ओके यहाँ पर मैं log out कर देती हूँ और मैं कोई और email id से login करने की कोशिश करती हूँ यहाँ पर जैसे मैंने email id से login कर लिया है वहाँ पर मुझे email id by default आ रहा है नाम आ रहा है यहाँ पर आपको आपकी basic information add करनी है यहाँ पर जो भी आपका role है वो आप यहाँ पर select कर लेचे जो भी आपकी जो basic information है अगर are you cloud certified yes no अगर नहीं है तो नहीं कीचे यहाँ पर एक है इनका यह star mark है which of the following certificate are you interested in okay आपको किस में interest है वो आप यहाँ पर select कर सकते हो machine learning engineer आपको जो भी certification year of experience 0 से 2 by default इनका option है जो select करना है आपको okay और यहाँ पर आप कौनसे city से belong करतो हो gdg is a group google developer program okay google developer group करके है तो आप कॉंसे community से हो आप select कर लीचे यहाँ पर how did you get to know about this event आप यहाँ पर facebook youtube आपको जो भी जहां से पता चला है यहाँ पर through company page आपको मेरे channel के तुरू पता चला है तो यहाँ पर other community ऐसे लिखा हुआ है अगर आपको specially कोई remark लिखना है अगर आपको लिखना है आपको कोई information चाहिए तो आप यहाँ पर लिख सकते हो by checking the information इनकी basic terms and condition आपको agree करनी है और आपको submit करना है जैसे आप submit करोगे आपको यह message आजाएगा thank you for registering your google cloud community day India annual cloud conclave registered by 11 gdg cloud community ओके अगर आपको generate हाँ interesting चीज है आपको अगर आपका profile generate करना है या पर batch generate करना है तो आपको सकते हो upload image पर जाके for example यहाँ पर मैं एक photo upload करके आपको बता रही हूँ example के लिए यहाँ पर यह मैं photo upload किया और बस यह download कर इससे क्या होगा कि आपने कि cloud badge इनका अटेंड किया है वो proof हो जाएगा so इस तरह से आप gdg cloud community को register कर सकते हो यहाँ पर आपको certification में मिलेगा goodies भी मिलेगे बहुत सारी चीज़े है इसमें आपको सीखने मिलेगा यह afternoon से start होने वाला है इसकी details भी मैं आपको description में दे दोगी तो अभी के अभी इसको register के जिए thank you so much